संभल में सपा की चर्चित जिलाध्यक्स फिरोज खान पर मुकदमदर्ज हो गया है दरसल दो अक्टुबर को बापु की प्रतिमा पर दुख का दुखडा रोने का ढोंग करने वाले सपा जिलाध्यक्स फिरोज खान पर पुलिस के सामने पालिका ईयों से अभधर्ता करने पर मुकदमा दर्ज हुआ है आपको बतादे कि चंधोसी छेतर में नाले में डूबने से एक बच्चे की मोद पर सपा जिलाध्यक्स फ्रोज खान पालिकाईयो पर कारवाई के लिए पूलिस से मिले थे पूलिस के सामने अपने कारेकर्ताओं के साथ पालिकाईयो के साथ अभधरता की थी अभधर्ता मामले में पुलिस ने कारवाई की वही मामला दर्ज होने के बाद सफाईकर में भी लामबंध हो गए है सफाय कर्मियों ने आरोपी फिरोज खान के खिलाफ कारवाई की मांग को लेकर गांधी जी की प्रतिमा के पास पहुच कर बापू को फिरोज खान के खिलाफ तहरीर की दास्तान सुनाई यह समाजवादी नेता फिरोज खां जो जिलाद्ध है इन्होंने यहाँ पे एक घटना हुई थी उसमें इसका प्रतिबाद करने आए थे इसमें उन्होंने नगरपाली का जो यू है उसने बताया कि उसके साथ बत्तिमी जी की उसको त्रेट्रिन किया और उसके साथ मिस्पि जा गया है और जियो भी ऐसे न्यूसन्स करने वारे लोग हैं उनके खिलाब विदिक कारवाई कीज़ें